नमस्कार दोस्तों, AGRIHINDUSTAN चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे APICULTURE. जी हाँ दोस्तों, APICULTURE यानी honey bee से रिलेटेड सारी जानकारी आज के इस वीडियो में आपको देंगे, तो बेफिक्र वीडियो को अंत तक देखिएगा। और हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आप हमें Instagram पर फॉलो करना चाहते हैं तो हमें Instagram पर आप फॉलो कर सकते हैं at the rate AGRIHINDUSTAN, ठीक है। वहाँ पे आपको बहुत सारे अपडेट्स और नए-नए, अ, जानकारियाँ मिलती रहेंगी, ठीक है दोस्तों। अब चलते हैं हम अपने आज के इस वीडियो के टॉपिक पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं classification of honey bee, types of honey bee, description यानी जितने भी टाइप्स हैं honey bee की उनका description, economic importance honey and wax यानी हनी एंड वैक्स जो है इकोनॉमिक पार्ट होता है APICULTURE का, तो इसके बारे में हम बात करेंगे। दूस-, अगली चीज़ है लाइफ साइकिल, honey bee की लाइफ साइकिल के बारे में बात करेंगे। फिर जनरल एक्टिविटीज़ ऑफ बी यानी honey bee की जो जनरल एक्टिविटीज़ होती है उसके बारे में बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे 20 MCQs for practice जो कि आपके लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद है। जितने भी एग्ज़ाम होंगे अगर वो उसमें APICULTURE से रिलेटेड MCQs या क्वेश्चंस को पुटअप करता है तो आपके इस 20 MCQs के द्वारा ही वो सारे कवर हो जाएगा, आपको थोड़ा सा भी दिक्कत नहीं होगा। बहुत ही लाभदायक वीडियो है, ठीक है दोस्तों। अब चलते हैं नेक्स्ट क्लासिफिकेशन में सबसे पहली चीज़ आती है फाइलम आर्थ्रोपोडा। जी हाँ दोस्तों, honey bee जो होती है वो फाइलम आर्थ्रोपोडा से बिलोंग करती है। उसका जो क्लास होता है वो इंसेक्टा से बिलोंग करता है और आर्डर हाइमेनोप्टेरा, यानी ये सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है honey bee से कि honey bee की जो ऑर्डर होती है वो कौन सी ऑर्डर से बिलोंग करती है। honey bee दोस्तों ऑर्डर हाइमेनोप्टेरा से बिलोंग करती है। तो ये बहुत, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक क्वेश्चन आपको अभी का अभी मिल गया, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट पे। तो फैमिली जो होती है वो एपिडी से बिलोंग करती है और जीनस जो होता है एपिस होता है और स्पीसीज जो होती है इसकी मेलीफेरा होता है। नेक्स्ट पार्ट है हमारे इस वीडियो का, वो है टाइप्स ऑफ honey bee. जी हाँ दोस्तों, अब हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ honey bee की। honey bee के कितने प्रकार हैं, तो total six part, uh, six types इसमें मेंशन हुए हैं। तो सबसे पहले है रॉक बी यानी एपिस डॉर्सेटा। तो दोस्तों जो एपिस डॉर्सेटा होती है वो बिग इन साइज यानी 20 millimetre in length, 20 millimetre length की होती है एपिस डॉर्सेटा। ये बिग रॉक बी होती है जो वो बिग साइज में होती है। दूसरा है इंडियन बी। इंडियन बी जो होती है एपिस इंडिका कहलाती है। लिटिल बी जो होती है लिटिल बी एपिस फ्लोरिया कहलाती है। एंड नेक्स्ट जो है डैमर बी। डैमर बी को मेलिपोना स्पेसीज के नाम से जानते हैं, लेकिन ये पुराना नाम है, बट इसकी जो रिसेंटली नेम दिया गया है वो है टेट्रागोनुला इरिडिपेनिस, ठीक है। ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है और डैमर बी से काफ़ी क्वेश्चंस बनते हैं जो कि हम वीडियो के आगे सेशन में अभी डिस्कस करेंगे, पहले इसको डिस्कस कर लेते हैं। तो पांचवी जो है यूरोपियन भी है। यूरोपियन भी दोस्तों एपिस मेलीफेरा कहलाती है। छठा है जो है ईस्टर्न और एशियाटिक बी, जिसको हम एपिस सेरेना बोलते हैं। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट पार्ट पे। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो एपिस डॉर्सेटा यानी रॉक बी होती है उसकी लेंथ देख लीजिए आप कितना है, यानी ये लेंथ में तो सबसे बड़ी होती है, आप यहाँ से देख सकते हैं। उसके नीचे एपिस मेलीफेरा है, उसके नीचे एपिस सेरेना है। इनका जो साइज है वो घटते क्रम में है, सबसे ऊपर जो है वो बड़ा है, फिर उससे छोटा है, फिर उससे छोटा है। ठीक है दोस्तों, इससे आपको एक व्यू मिल जाता है कि कौन सी honey bee बड़ी होती है और कितने साइज़ की होती है। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट पे। तो दोस्तों नेक्स्ट है कि only two species have been truly domesticated. तो दोस्तों वो दोनों में से जो है वो है, पहला है एपिस मेलीफेरा एंड दूसरा जो है एपिस सेरेना। ये दोनों स्पीसीज जो हैं बी की वो कल्टीवेटेड स्पीसीज हैं, इन्हीं की ही हम डोमेस्टिकेट करते हैं और इन्हीं से हम लाभ लेते हैं। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन जो बनता है दोस्तों वो ये बनता है कि type of antennae in honey bees geniculate, यानी honey bee में जो एंटीनी टाइप होता है वो जेनिकुलेट होता है और एल्बो लाइक उसका स्ट्रक्चर बनता है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको दूसरा क्वेश्चन मिलता है कि honey bee में कौन से प्रकार की एंटनी पाई जाती है, तो आपका राइट आंसर होगा जेनिकुलेट या एल्बो लाइक। नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ पे पूछा है mouth part is chewing and lapping types in honey bee. ये भी एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इस वीडियो सेशन में अगर आप रुके रहेंगे अंत तक तो आपको सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे। इस वीडियो को बनाने का मेन मकसद ही है कि आपको फैक्ट टू फैक्ट और इम्पॉर्टेंट जानकारी जो कि एग्जाम्स में पूछी जाए वही आपको फैक्ट टू फैक्ट मिले। तो दोस्तों माउथ पार्ट जो होता है honey bee में वो चेविंग एंड लैपिंग टाइप का होता है। ठीक है, इतना चीज़ आपको क्लियर हो जाना चाहिए। अब चलते हैं नेक्स्ट पे। तो दोस्तों पहली हम बात करेंगे पहले बी की, रॉक बी। रॉक बी जो होता है वो इसके बारे में डिस्कस करते हैं। Made single huge comb at the face of rock, branches of trees and sometimes on walls and buildings. तो ये अपना जो कॉम्ब बनाता है वो बहुत बड़ा बनाता है और कहाँ बनाता है, रॉक्स के फेस, रॉक्स के फेस पर बनाता है, यानी चट्टानों पर बनाता है। Branches of trees and sometimes on walls and buildings, दीवारों और घरों पर बनाता है ये अपना कॉम्ब। ठीक है, और नेक्स्ट जो है इसका इम्पोर्टेंट चीज़ कि ये ferocious and irritable in nature, यानी बहुत ही गुस्सेदार होती है और इरिटेटेड होती है। अगर आप इससे परेशान करते हैं तो ये तुरंत काटने लगती है, ठीक है, इसलिए ये इरिटेबल और फेरोशियस होती है। अब चलते हैं नेक्स्ट है, in winter migrate to hills and come back to plains in summer, यानी विंटर में ये हिल्स की तरफ भाग जाते हैं और जब गर्मी आती है धीरे धीरे वो प्लेन की तरफ यानी समतली भागों पर आना स्टार्ट कर देते हैं, प्रारंभ कर देते हैं। नेक्स्ट है कॉम्ब साइज इज़ 1 मीटर, यानी रॉक भी जो होती है उसका जो कॉम्ब साइज होता है वो 1 मीटर के आसपास होता है, यानी बड़ा कॉम्ब बनाते हैं। इनकी जो मधुमक्खी का छत्ता होता है वो बहुत बड़ा होता है। अब इसमें ये भी है कि capable to storing 20 to 40 K G honey, यानी अगर छत्ता बड़ा होगा तो उसमें हनी भी ज़्यादा मात्रा में पाई जाएगी, ठीक है। एंड नेक्स्ट पॉइंट है not to be domesticated. Rock bee को हम डोमेस्टिकेट नहीं कर सकते क्योंकि ये इरिटेबल और फेरोशियस इन नेचर में होती है। अब चलते हैं नेक्स्ट honey bee पे। तो दोस्तों दूसरा हमारा honey bee है इंडियन बी, एपिस इंडिका, जिसको साइंटिफिकली हम जानते हैं एपिस इंडिका। बहुत बार ये पूछ देता है कि इंडियन बी का साइंटिफिक नेम क्या है। तो दोस्तों इसके बारे में हम डिस्क्रिप्शन में देखते हैं कि 15 मिलीमीटर यानी 15 मिलीमीटर इन लेंथ, 15 मिलीमीटर की लंबाई में होती है। Made comb at dark places, closed and covered places, यानी इसकी जो कॉम्ब बनते हैं, छत्ता बनता है, वो डार्क प्लेसेस, क्लोज्ड और कवर्ड प्लेसेस में बनाती हैं ये। और 3 to 4 K G honey annually produced from one comb, एक कॉम्ब से यानी एक छत्ते से 3 टू 4 के जी हनी एक साल में प्राप्त होता है। और ये दो प्रकार की होती हैं दोस्तों, तो दो, दो प्रकार में है। पहला जो है प्लेन्स टाइप है और दूसरा जो है हिल्स टाइप है, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट honey bee पे। नेक्स्ट honey bee है दोस्तों लिटिल बी। लिटिल बी को हम साइंटिफिकली जानते हैं एपिस फ्लोरिया। तो दोस्तों इसके बारे में हम थोड़ा डिस्क्राइब कर देते हैं। स्मॉलर देन इंडियन बी, जो लिटिल बी होती है वो इंडियन बी से छोटी होती है। और made comb in open places, और इसकी जो छत्ते होते हैं वो ओपन प्लेसेस में होते हैं, कहीं पे भी डार्क प्लेसेस में नहीं होते, सिर्फ ओपन प्लेसेस में ये अपने कॉम्ब को बनाती है। नेक्स्ट है फ्रॉम ए कंप्लीट ओनली 250 ग्राम, यानी एक कंप्लीट छत्ते से 250 gram honey obtain at a time, एक बार में 250 ग्राम हनी ऑब्टेन की जाती है एक छत्ते से। नेक्स्ट है प्रोड्यूस्ड हनी स्वीटेस्ट वन, यानी लिटिल बी जो होती है उसके द्वारा जो हनी प्रोड्यूस की जाती है वो सबसे ज़्यादा स्वीटेस्ट होती है। नेक्स्ट है डज नॉट टॉलरेट कोल्ड, ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि कौन सी honey bee की स्पीसीज है जो कोल्ड को टॉलरेट नहीं कर सकती। नेक्स्ट पॉइंट है hence not found on hills, इसीलिए ये हिल्स पर नहीं पाई जाती क्योंकि ये कोल्ड को सहन नहीं कर सकती, ठीक है दोस्तों।
अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट honey bee पे। तो हमारा जो अगला honey bee है वो है डैमर बी। डैमर बी को मेलिपोना स्पीसीज़ के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों इसके बारे में डिस्क्राइब करता हूँ। Smallest bee species, dammer bee जो है यह एक स्मॉलेस्ट बी स्पीसीज़ है एंड डिफर फ्रॉम अदर्स, और अन्य बी से अलग होती है, डिफरेंट होती है। These bees don't have sting, यानी डैमर बी जो होती है मेलिपोना स्पीसीज़, इनमें स्टिंग नहीं पाई जाती है, इसलिए ये स्टिंगलेस बी कही जाती हैं। ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है दोस्तों एग्जाम व्यू से कि कौन सी honey bee है जिसको हम स्टिंगलेस बी कहते हैं। तो दोस्तों राइट आंसर होगा डैमर बी यानी मेलिपोना स्पीसीज। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है construct combs by mixture of earth, gums and resinous substances. तो दोस्तों ये जो अपने छत्ते को बनाती हैं वो मिक्सचर से बनाती हैं, जिसमें होता है अर्थ होता है, गम्स होता है एंड रेजिनस सब्सटेंस का मिक्सचर होता है, जिसके द्वारा ये अपने छत्ते को कंस्ट्रक्ट करती है, कॉम्स को कंस्ट्रक्ट करती है। And next point is very important, that is don't secrete wax to build comb, यानी ये earth, gums and resinous substance के मिक्सचर को क्यों यूज़ करती है, क्योंकि ये ऐसी बी स्पीसीज़ है जिसमें सीक्रेट नहीं होता है वैक्स का, वैक्स का सिक्रेशन नहीं होता है, इसलिए ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि कौन सी बी स्पीसीज़ है जो वैक्स का सिक्रेशन नहीं करती। तो राइट आंसर होगा डैमर बी या Melipona species. And next point is not desirable to domesticate, और ये डोमेस्टिकेट के लिए अच्छी स्पीसीज़ नहीं है honey bee की। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं नेक्स्ट honey bee पे। हमारा नेक्स्ट honey bee है यूरोपियन बी, जिसको हम बोलते हैं एपिस मेलीफेरा। एपिस मेलीफेरा को हम यूरोपियन बी के नाम से जानते हैं। ठीक है, इसके बारे में है produce nine to ten times more than honey than dammer bee, यानी नौ से दस गुना ज़्यादा हनी इससे प्रोड्यूस होता है, किसकी अपेक्षा, डैमर बी के अपेक्षा। नेक्स्ट पॉइंट है मोस्ट इंडस्ट्रियस एंड पीसफुल, ये बहुत ही ज़्यादा इंडस्ट्रियस एंड पीसफुल होती है, इसलिए ये डोमेस्टिकेटेड स्पीसीज कही जाती है। इसका हम डोमेस्टिकेशन कर सकते हैं फॉर हनी प्रोडक्शन। अब बात करते हैं दोस्तों इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस की। दोस्तों अगर APICULTURE में देखा जाए तो दो ही चीज़ होती हैं जो इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस के लिए यूज़ की जाती है। पहला है हनी। हनी जो होता है दोस्तों वो एक colourless to light brown viscous liquid, कैसा, colourless to light brown and viscous liquid होता है हनी। और इसका जो कंपोजिशन होता है दोस्तों वो होता है शुगर 78%, यह एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। इस इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस से यहाँ से दो क्वेश्चन बनते हैं कि पहला जो हनी का कलर होता है वो कलरलेस होता है, जनरली कलरलेस होता है, लेकिन लाइट ब्राउन सबसे ज़्यादा पाया जाता है। जो हनी का कलर होता है वो लाइट ब्राउन विस्कस लिक्विड के रूप में ज़्यादा पाया जाता है, कलरलेस कभी-कभी दिखता है, ठीक है। लेकिन दूसरा क्वेश्चन जो बनता है honey bee में, हनी में जो शुगर परसेंटेज होता है वो कितना होता है, तो राइट आंसर होगा दोस्तों 78%। और जो हनी में शुगर होता है उसका क्या कंपोजिशन होता है, तो हनी में जो शुगर होता है उसमें ग्लूकोज और फ्रक्टोज ये दोनों पाए जाते हैं, ग्लूकोज और फ्रक्टोज। ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है एग्जाम व्यू से। नेक्स्ट पार्ट है वाटर, यानी हनी में शुगर, वाटर और एंजाइम्स ये तीन चीज़ पाए जाते हैं। इनका जो कंपोजिशन है वाटर 17% है, 17% वाटर और एंजाइम्स जो है वो 7% एंजाइम्स पाए जाते हैं। शुगर को हमने पहले ही डिस्कस कर दिया कि 78% होता है। और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है कि ग्लूकोज और फ्रक्टोज शुगर पाई जाती है हनी में। अब चलते हैं नेक्स्ट पार्ट पे। तो दोस्तों यहाँ पे बता दिया है annual production of honey in India is 1.05 lakh metric tons in 2017-18 by National Bee Board. यानी नेशनल बी बोर्ड के द्वारा ये डाटा लिया गया है। यहाँ पे एनुअल प्रोडक्शन जो होता है honey bee का, हनी का, honey bee का नहीं हनी का, वो इंडिया में एक दशमलव जीरो पाँच लाख मीट्रिक टन हुआ है 2017-18 में। ये एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, wax is secreted by worker honey bee, यानी वैक्स किसके द्वारा सेक्रेट किया जाता है, तो ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है फॉर एग्जाम व्यू कि जो वैक्स होता है वो वर्कर honey bee के द्वारा सेक्रेट किया जाता है। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं नेक्स्ट पे। तो wax gland situated on ventral side, यहाँ पे भी एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिलता है कि जो वैक्स ग्लैंड होती है वो वेंट्रल साइड ऑफ एब्डोमेन पे होती हैं, वो भी किसके, वर्कर honey bee के। ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन मिलता है इस भी, इस, अ, एनुअल प्रोडक्शन ऑफ हनी भी। यहाँ से तीन क्वेश्चन टोटल बन गए, इसको आप दिमाग में रखे रहिएगा। आगे जब हम MCQs का प्रैक्टिस करेंगे तो सॉल्व करने में मज़ा आएगा। ठीक है, तो चलते हैं नेक्स्ट पे। तो दोस्तों नेक्स्ट है लाइफ साइकिल। अब हम इसके लाइफ साइकिल के बारे में डिस्कस करेंगे, total fact to fact discuss करेंगे आपके एग्जाम के व्यू से। तो पहला है social insect lives in colony. तो दोस्तों जो honey bee होती है वो एक सोशल इंसेक्ट होती है और वो कॉलोनी बनाकर रहती है।
दूसरी पॉइंट कहता है a family consist about thirty thousand to fifty thousand chambers which includes a queen and two hundred to three hundred drones. दोस्तों इसकी जो फैमिली होती है उसमें तीस हज़ार से पचास हज़ार चैम्बर पाए जाते हैं, जिसमें एक क्वीन होती है और दो सौ से तीन सौ ड्रोन पाए जाते हैं एक छत्ते में। ठीक है, अब नेक्स्ट पॉइंट बोलता है the queen is sexually developed. तो दोस्तों एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको यहाँ से मिलता है कि जो क्वीन होती है वो कैसी होती है, वो सेक्सुअली डेवलप्ड होती है। ये आगे आपको क्वेश्चंस में जब हम प्रैक्टिस करेंगे तो मिलते रहेंगे, ये सारे क्वेश्चन आपको रिपीट हो जाएगा और एक ही बार में अगर आप पूरे वीडियो देखते हैं तो आपको सारा चीज़ लर्न हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन बन गया कि क्वीन जो होती है वो सेक्सुअली डेवलप्ड होती है। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं, queen is bigger than worker, यानी वर्कर भी जो होती है वो छोटी होती है किसकी अपेक्षा, क्वीन के, यानी क्वीन बड़ी होती है वर्कर से, वो भी कितना, fifteen to twenty millimetre in length. ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Queen lay eggs two to two thousand eggs per day, कितना, दो से दो हज़ार एग्स पर डे एक क्वीन अंडे देती है। Queen lay eggs two to two thousand eggs per day, इतना ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन गया एक और आपके लिए। एंड नेक्स्ट पे चलते हैं, तो नेक्स्ट जो है a queen life for two to five years, कितने सालों के लिए रहती है, दो से पाँच सालों के लिए एक क्वीन जिंदा रहती है, उसकी लाइफ साइकिल इतने सालों के लिए होती है। यह भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट पार्ट पे। इसका जो नेक्स्ट पार्ट है वो है लाइफ साइकिल का ही है। तो इसमें आप देख सकते हैं दोस्तों, सबसे पहले जो एडल्ट होती है वो एग देती है। एग जो होता है वो लार्वा में कन्वर्ट होता है सिक्स डे में, यानी डे सिक्स में वो लार्वा में कन्वर्ट हो जाता है। फिर लार्वा फुल्ली कंप्लीटेड हो जाता है डे टेन में। फिर डे फोर्टीन से स्टार्ट होता है प्यूपल स्टेज इसका। प्यूपल स्टेज जो होता है वो एटीन डे में कंप्लीट हो जाता है। कंप्लीट प्यूपल स्टेज कितने दिनों में होता है, एटीन डे में। फिर यहाँ से स्टार्ट होता है एडल्ट डे, जो कि ट्वेंटी वन से फिर यही लाइफ साइकिल चलती रहती है honey bee की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अब चलते हैं नेक्स्ट पे। तो दोस्तों नेक्स्ट है लाइफ साइकिल से रिलेटेड है, drones are reared from unfertilised eggs. तो यहाँ पे एक क्वेश्चन आपको मिलता है कि जो ड्रोन्स होती है दोस्तों वो अनफर्टिलाइज्ड एग से रियर्ड की जाती हैं, पाली जाती हैं उसमें, उनके हाइव्स में, उनके छत्ते में। And next is, next point says main function of drone is to mate with queen, यानी जो ड्रोन होता है उसका जो मेन फंक्शन होता है वो क्या होता है, उसका जो मेन फंक्शन होता है वो होता है मेट विथ क्वीन। ये ड्रोन का मेन फंक्शन है। ये भी एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है वर्कर। अब हम वर्कर बी के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों produced from fertilised eggs but remain sterile.
ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि जो वर्कर बी होती है वो फर्टिलाइज्ड एग से तो बनती है लेकिन स्टेराइल रहती है। कैसी रहती है? स्टेराइल रहती है लेकिन फर्टिलाइज्ड एग से बनी होती है, ये फर्टिलाइज्ड एग से प्रोड्यूस्ड होती है। ऐसा क्यों होता है? क्यों देखो जो फर्टिलाइज्ड एग से बनती है वो तो वर्कर होती है लेकिन स्टेराइल क्यों रहती है? क्योंकि इनको रॉयल जेली का सेवन नहीं किया जाने दिया जाता है, इनको रॉयल जेली खाने में अब उपलब्ध नहीं होती है, इसलिए ये स्टेराइल रहती हैं। जिसको रॉयल जेली मिलता है वो स्टेराइल नहीं होता है, फर्टाइल होता है। ठीक है, जैसे रानी, रानी जो होती है उसको रॉयल जेली खा-, खाने को मिलता है। नेक्स्ट है they work for maintenance and welfare of colony, यानी जो वर्कर honey bee होती है वो मेंटेनेंस और वेलफेयर ऑफ कॉलोनी के लिए वर्क करती है। नेक्स्ट काम होता है कलेक्ट पॉलेंस, यानी पॉलन ग्रेन्स को कलेक्ट करती है, फिर वहाँ से हनी का प्रोडक्शन धीरे धीरे स्टार्ट होगा। वो पॉलेंस को लाएंगे, फिर उससे हनी को प्रोड्यूस करेंगे। नेक्स्ट है to guard colony against enemies, यानी दुश्मनों से सुरक्षा करने के लिए ये कॉलोनी की सुरक्षा भी करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, अब चलते हैं important activities by honey bee during the year, यानी पूरे साल में जो इम्पोर्टेंट एक्टिविटीज़ होती है वो क्या-क्या होती है। तो दोस्तों सबसे पहला है कॉम्बिंग हेक्सागोनल सेल्स। तो दोस्तों कॉम्बिंग में जब ये अपने कॉम्ब्स को बनाते हैं तो हेक्सागोनल सेल्स, हेक्सागोनल सेल्स बनाते हैं। दूसरा है स्वार्मिंग। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि स्वार्मिंग प्रोसेस जो होती है वो किस टाइम में होती है, तो राइट आंसर होगा हमारा समर में। किस टाइम में? स्वार्मिंग जो प्रक्रिया होती है honey bee में वो ड्यूरिंग समर में, समर सीजन में होती है। नेक्स्ट है migration. Migration scarcity of food, unfavourable environment. Migration क्यों करती हैं? तो दोस्तों वहाँ पे फूड की स्कैरसिटी हो जाती है, कमी हो जाती है या फिर अनफेवरेबल इन्वायरमेंट पाई जाती है, तो वो लोग वहाँ से माइग्रेट कर जाती हैं, दूसरे जगह जाकर नए छत्ते का निर्माण करती हैं, नए कॉम्ब का निर्माण करती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है air conditioning of comb to maintain temperature of bee hive at the rate 20 degree Fahrenheit. ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है दोस्तों कि जो बी हाइव होता है उसका टेम्परेचर हमेशा मेंटेन करती हैं ये लोग बाय, अ, फैनिंग ऑफ, अपने पंखों के द्वारा फैनिंग करके यानी हवा देकर उसके टेम्परेचर को 20 डिग्री फ़ारेनहाइट तक मेंटेन करती हैं। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। नेक्स्ट है बी कीपिंग इक्विपमेंट्स। तो दोस्तों बी कीपिंग इक्विपमेंट्स कौन-कौन से हैं तो उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला है बी हाइव, comb foundation, smoking apparatus, hand gloves, scraper, net, knife and honey extractor. इतने सारे बी कीपिंग इक्विपमेंट्स होते हैं। तो दोस्तों कभी-कभी ये चार ऑप्शन दे देगा, उसमें से एक ऑप्शन को हटा देगा, कोई दूसरा ऑप्शन रख देगा और पूछ देगा कौन सा इसमें बी कीपिंग इक्विपमेंट्स नहीं है। तो दोस्तों ध्यान से सतर्क रहिएगा और इन सारे बी कीपिंग इक्विपमेंट्स को आप एक बार लर्न कर लीजिएगा, आपके लिए भविष्य में काम देगा। चलते हैं नेक्स्ट पे। तो दोस्तों यहाँ पे पूछा है, यहाँ पे बताया गया है two types of honey hives are popular in India, यानी दो प्रकार की जो हनी हाइव्स होती हैं, आर्टिफिशियल हाइव्स पॉपुलर हैं इंडिया में। पहला कौन सा है? तो दोस्तों पहला है घोस बॉक्स। जो घोस बॉक्स होता है thirty six centimetre into twenty one point centimetre की इसमें होता है, इतना लंबा चौड़ा होता है। और जो दूसरा है दोस्तों, दूसरा जो है वो है न्यूटन बॉक्स। न्यूटन बॉक्स जो होता है twenty point two centimetre into fourteen centimetre इनकी लंबाई चौड़ाई होती है। ये दो बॉक्स सबसे ज़्यादा यूज किए जाते हैं। कभी-कभी एग्जाम्स में इनकी साइज़ को पूछ दिया जाता है कि घोस बॉक्स जो है उसका साइज़ कितना होता है, तो हमारा जो राइट आंसर होगा thirty centi thirty six centimetre into twenty one point five centimetre right answer होगा। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो इसमें बोला गया है कि royal jelly is secreted by hypopharynx of nurse bees. ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है जो कि जनरल पूछ दिया जाता है। अधिकतर एग्जाम्स में अगर APICULTURE से पूछता है तो यही पूछता है कि जो रॉयल जेली होती है वो कहाँ से सिक्रेट होती है। तो दोस्तों राइट आंसर होगा हमारा हाइपोफेरिंग्स ऑफ नर्स बी। ठीक है, ये भूलिएगा मत, ये तो हमेशा के लिए याद कर लीजिए। अब चलते हैं नेक्स्ट पे। तो दोस्तों यहाँ पे है, ये भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है, artificial comb was first introduced by the Lorenzo Lorraine Langstroth in 1851 in America. यानी आर्टिफिशियल कॉम्ब जो है सबसे पहले लोरेंजो लोराइने लॉन्गस्टॉर्थ ने अठारह सौ इक्यावन में दिया था। कहाँ पे? अमेरिका में। कभी-कभी ये एल एल लॉन्गस्टॉर्थ लिखता है, इसका शॉर्ट नेम। ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो दोस्तों इसको याद कर लीजिएगा। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट पॉइंट है, in India bee keeping started from West Bengal. तो दोस्तों इंडिया में जो बी कीपिंग स्टार्टेड हुई थी वो अठारह सौ बयासी में, वो भी कहाँ से? वेस्ट बंगाल से स्टार्ट हुई थी। ये पूरा पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि इंडिया में जो बी कीपिंग स्टार्ट हुई थी वो वेस्ट बंगाल से स्टार्ट हुई थी, वो भी अठारह सौ बयासी से। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, and from Punjab in 1884। अगर पूछ देगा कि पंजाब में कब से APICULTURE स्टार्ट हुई, बी कीपिंग कब से स्टार्ट हुई, तो अठारह सौ चौरासी से स्टार्ट हुई। लेकिन इंडिया में जो बी कीपिंग स्टार्ट हुई थी वो वेस्ट बंगाल से स्टार्ट हुई थी, वो भी कब? अठारह सौ बयासी से। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं नेक्स्ट पे।
नेक्स्ट पॉइंट में ये है दोस्तों, practice set for your exam, answer not given by yes and you should read first information as described above, read questions, give answer and match them, your answer is correct और not with the help of described above information. I will upload a video on. तो दोस्तों ये मैंने इसलिए बनाया था, अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए होगा तो आप मुझे मेरे Instagram पेज पे फॉलो कर सकते हैं एट the rate Amy Nikku zero one, और वहाँ पे आप मुझे डायरेक्ट मैसेज करके आप ये पीडीएफ मुझसे ख़रीद सकते हैं डायरेक्ट। अ, इसका जो कास्ट होगा मैं वहीं पे आपको बता दूंगा। ठीक है दोस्तों, मैंने पर्सनली इसीलिए बनाया था ताकि आप लोगों को अवेलेबल हो जाए। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम अपने इस आज के इस वीडियो के प्रैक्टिस को। तो दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा शुगर परसेंटेज इन हनी। तो दोस्तों अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो सबसे पहले आप वीडियो को पॉज करिए और आंसर को कमेंट करिए कि what is the right answer. दोस्तों आपको हमने डिटेल में पढ़ाया है कि इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस में शुगर जो होता है वो हनी में कितना परसेंटेज पाया जाता है। तो दोस्तों मुझे गौरतलब है कि आपने आंसर को कमेंट कर दिया होगा। तो दोस्तों आपको राइट आंसर पता होगा। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है 78%। कितना? 78%। ये होगा हमारा राइट आंसर। हनी में जो शुगर परसेंटेज होता है 78%। ओके दोस्तों, अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है हनी इज सिक्रेटेड फ्रॉम। तो दोस्तों आपको राइट आंसर देना है, आपके पास ऑप्शन है vascular glands, hypopharynx, mouth and maxillae. Okay, video को पॉज करिए और आंसर को कमेंट करिए। ठीक है, I hope आपने आंसर कर दिया होगा। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है हाइपोफेरिंग्स। हनी जो होता है वो honey bee के हाइपोफेरिंग्स से सीक्रेट होता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दोस्तों हनी शुगर इज. हनी जो शुगर होता है वो क्या होता है, इनमें से कौन सा है? ग्लूकोज है या फ्रक्टोज एंड सुक्रोज है या फिर सुक्रोज है या फिर ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज है। तो दोस्तों आपको राइट आंसर करना है, आप कमेंट करिए, वीडियो को पॉज करिए। तो दोस्तों मैं भी बता देता हूँ, राइट आंसर है ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज। ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो हनी शुगर होता है वो ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज होता है। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टिंगलेस बी इज. ये को दोस्तों इस क्वेश्चन को भी मैंने बता दिया था जब हम डिस्क्राइब कर रहे थे वीडियो को कि स्टिंगलेस बी कौन सी होती है, डैमर बी है, लिटिल बी है, रॉक बी है या इंडियन बी है। तो दोस्तों कमेंट करके बताइए answer, but right answer is dammer bee. हम जानते हैं आपको आंसर पता होगा, राइट आंसर है डैमर बी, जिसको हम मेलिपोना स्पीसीज भी कहते हैं। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है queen of honey bee lay eggs per day, यानी जो honey bee की क्वीन होती है वो कितने अंडे ले करती है पर डे, यानी एक दिन में कितने अंडे देती है। तो दोस्तों आपके पास ऑप्शन है two to two hundred, three to three thousand, two to ten and two to two thousand. आपके पास ऑप्शन है चार, कंफ्यूज मत होइएगा। Please write the answer in the comment box and I will, तो ठीक है मैं बताता हूँ आपको answer. Right answer is two to two thousand eggs. दोस्तों जो क्वीन होती है honey bee की वो दो से दो हज़ार अंडे को पर डे ले करती है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वीन इज सेक्सुअली। दोस्तों इस क्वेश्चन को भी हमने काफ़ी जोर देकर बताया था। तो आपके पास ऑप्शन है but queen is sexually but partially developed, developed, undeveloped and sterile. आपके पास ये सारे ऑप्शन हैं, आप राइट आंसर को बताइए। ठीक है, मैं बताता हूँ इसका जो राइट आंसर है वो है डेवलप्ड। जो क्वीन होती है वो सेक्सुअली डेवलप्ड होती है, इसीलिए तो वो नए बच्चों को जन्म देती है और वहाँ से उनकी जो कॉलोनी होती है उसका विकास होता है। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, which bee species don't secrete wax, यानी कौन सी बी स्पीसीज है जो वैक्स का सिक्रेशन नहीं करती है। तो दोस्तों आपके पास ऑप्शन है लिटिल बी है, मेलिपोना है, यूरोपियन बी है एंड रॉक बी है। बट दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है Melipona species. Melipona species is the bee species which don't secrete wax and ये वैक्स को सिक्रेट नहीं करती है, इसलिए ये जो अपने कॉम्ब को बनाती है वो earth gums and resinous substance के मिक्सचर के द्वारा अपने कॉम्ब को कंस्ट्रक्ट करती है। ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है वैक्स इज सिक्रेटेड बाय. तो वैक्स जो है किसके द्वारा सिक्रेट किया जाता है, यानी कहाँ से सिक्रेट होता है, वह कौन सा है, फीमेल है, क्वीन है, मेल एंड फीमेल है, वर्कर honey bee है, किसके द्वारा इनमें से वैक्स को सिक्रेट किया जाता है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है वर्कर honey bee. जो वर्कर honey bee होती है उसी के द्वारा ही वैक्स का सिक्रेशन होता है। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा a queen bee life for, यानी जो क्वीन बी होती है वो कब, उसकी जो लाइफ है वो कितने सालों तक होती है। आपके पास ऑप्शन है two years, three years, two to five years and fifty days. तो दोस्तों इसको, इस क्वेश्चन को भी हमने बहुत ही जोर देकर पढ़ाया था आपको कि टू टू फाइव ईयर्स एक क्वीन जो होती है वो टू टू फाइव ईयर्स तक ज़िंदा रहती है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है in India bee keeping first started from, यानी इंडिया में सबसे पहले बी कीपिंग कहाँ से स्टार्ट हुई थी। आपके पास ऑप्शन है रांची है, केरला है, पंजाब है, वेस्ट बंगाल है। तो दोस्तों हमने जब वीडियो को डिस्क्राइब किया था तो रांची और केरला ये दो तो ऑप्शन थे ही नहीं, पंजाब और वेस्ट बंगाल था। तो आपको चूज़ करना है पंजाब और वेस्ट बंगाल में राइट आंसर कौन सा है। ठीक है, अगर आपको आता है तो कमेंट करिए, बता, वरना मैं तो बता रहा हूँ कि जो बी कीपिंग है इंडिया में सबसे पहले वेस्ट बंगाल में स्टार्ट हुई थी, वो भी कब से? अट्ठारह सौ बयासी से स्टार्ट हुई थी। लेकिन पंजाब में जो स्टार्ट हुई थी वो 1884 और वेस्ट बंगाल में जो स्टार्ट हुई थी 1882 से स्टार्ट हुई थी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, artificial honeycomb first introduced by. तो दोस्तों जो आर्टिफिशियल हनी कॉम्ब होती है वो सबसे पहले किसके द्वारा इंट्रोड्यूस हुई थी, इसको भी हमने काफ़ी अच्छे तरीके से बताया था। तो ऑप्शन है Lloyd brothers, John Walker, Allen Cooper and L L Langstroth. आपके पास ये चार ऑप्शन है। तो दोस्तों जो राइट आंसर है वो है एल एल लॉन्गस्टॉर्थ, यानी लोरेंजो लोराइने लॉन्गस्टॉर्थ। ये मैंने आपको वहाँ पे बताया था, जोर देकर बताया था। तो ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, swarming activities in honey bee found in या किस समय में पाई जाती है। तो आपके पास ऑप्शन है विंटर है, स्प्रिंग है, समर है और रेनी सीजन है। तो दोस्तों आपको राइट आंसर चूज करना है, what will be the right answer. Okay दोस्तों मैं बताता हूँ आपको, जो राइट आंसर है वो है समर सीजन। जो स्वार्मिंग एक्टिविटीज़ होती है वो ड्यूरिंग समर सीजन में होती है इन honey bee. ओके, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, air conditioning of comb to maintain temperature at degree Fahrenheit. यानी जो एयर कंडीशनिंग होती है कॉम्ब में, जो मधुमक्खी होती है अपने पंख के द्वारा उसमें हवा देती है ताकि उसका टेम्परेचर इतने डिग्री फ़ारेनहाइट तक हो जाए, वो कितना है। आपके पास ऑप्शन है forty degree Fahrenheit, fifty degree Fahrenheit, twenty degree Fahrenheit and one zero one, one hundred one degree Fahrenheit. तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है ट्वेंटी डिग्री फ़ारेनहाइट। कितना होता है? ट्वेंटी डिग्री फ़ारेनहाइट। ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही कम लोगों को पता होगा और शायद ही ये सारे क्वेश्चंस आपको कहीं मिलेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को आप अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया है, तो सब कुछ शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि सभी प्रकार की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है mouth type in honey bee. तो दोस्तों जो माउथ टाइप होती है honey bee में, आपके पास ऑप्शन है chewing and lapping, chewing and grasping, biting and cutting and sucking.
तो दोस्तों इन चारों ऑप्शन में आपको जो राइट आंसर है वो है आपका ए ऑप्शन, यानी पहला ऑप्शन। जो honey bee होती है उसमें चेविंग एंड लैपिंग टाइप की माउथ टाइप पाई जाती है। ठीक है दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, खासकर सेकेंड और थर्ड सेमेस्टर में जो एग्रीकल्चर के स्टूडेंट होते हैं उनमें जब entomology का कोर्स आता है तो वहाँ पे ये क्वेश्चन तो पक्का रखा जाता है कि माउथ टाइप कैसा होता है honey bee में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which type antennae found in honey bee. तो किस प्रकार की एंटेनी पाई जाती है honey bee में? आपके पास ऑप्शन है सिटेसियस, फिलीफॉर्मी, एरिस्टेट एंड जेनिकुलेट। तो दोस्तों जो राइट आंसर है इसका वो है जेनिकुलेट। कैसा है? जेनिकुलेट। तो दोस्तों जो honey bee होती है उसमें एंटीनी जेनिकुलेट टाइप की होती है। मैंने ये भी बताया था कि एल्बो लाइक स्ट्रक्चर होता है उसका, यानी हमारे हैंड्स की जो एल्बो होती है सेम वैसा ही स्ट्रक्चर होता है honey bee में जो एंटीनी होती है। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which bee species doesn't tolerate cold. तो दोस्तों ये मैंने आपको बताया था कि कौन सी बी की स्पीसीज है जो कोल्ड को टॉलरेट नहीं कर सकती और इसलिए वो हिल्स पर नहीं पाई जाती, ये भी मैंने बताया था। तो दोस्तों आपके पास ऑप्शन है Apis florea, Apis mellifera, Apis indica and Apis dorsata. But the right answer is Apis florea. What is the right answer? Apis florea जो होती है वो ऐसी भी स्पीसीज है जो कि कोल्ड को टॉलरेट नहीं कर सकती। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है annual production of honey in 2017 to 18। तो दोस्तों यहाँ पे जितने भी लाख टन्स हैं वहाँ पे लाख मेट्रिक टन्स होंगे। कितने लाख मेट्रिक टन्स, ये सब में ऑप्शन में रहेगा। तो पहला ऑप्शन है 1.05 लाख मेट्रिक टन्स, दूसरा है 2 लाख मेट्रिक टन्स, तीसरा है 5 lakh metric tons and fourth option is 2.5 lakh metric tons. But the right answer will be 1.05 lakh tons, नहीं sorry 1.05 lakh metric tons, it is the right answer. ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है wax glands present in honey bee at. तो दोस्तों जो वैक्स ग्लैंड्स होती है वो कहाँ पर प्रेजेंट होती है honey bee में? तो दोस्तों आपके पास ऑप्शन है dorsal side of abdomen, ventral side of abdomen, lateral side of abdomen and posterior side of abdomen. But the right answer will be ventral side of abdomen. तो दोस्तों जो वैक्स ग्लैंड्स होती है वो वेंट्रल साइड में होती है एब्डोमेन के। ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑर्डर ऑफ honey bee, जो कि मैंने कहा था कि ये क्वेश्चन हर जगह पूछा जाता है। तो दोस्तों ये इसका आंसर बहुत लोग जानते होंगे और मैं बता भी देता हूँ कि इसका जो राइट आंसर है वो है हाइमेनोप्टेरा। हाइमेनोप्टेरा से एक क्वेश्चन और बनता है कि जो मस्टर्ड सा फ्लाई होती है उसका भी जो ऑर्डर होता है वो हाइमेनोप्टेरा भी होता है। बट मोस्टली स्टूडेंट इस क्वेश्चन को गलत कर देते हैं और ये दोनों क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं कि जो मस्टर्ड सा फ्लाई होती है उसका ऑर्डर क्या होता है, उसका भी ऑर्डर हाइमेनोप्टेरा ही होता है और honey bee के भी जो ऑर्डर होता है वो हाइमेनोप्टेरा ही होता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है in India bee keeping was first started during. तो इंडिया में जो है बी कीपिंग सबसे पहले कब स्टार्ट हुई थी? आपके पास ऑप्शन है 1892, 1882, 1884 एंड 1983। तो दोस्तों सबसे पहले तो 1892 और 1983 ये दोनों ऑप्शन तो होगा ही नहीं, बच रहा है ऑप्शन नंबर 2 एंड 3। तो दोस्तों हमारा जो राइट आंसर है वो है 1882। कब है? 1882 से इंडिया में बी कीपिंग सबसे पहले स्टार्ट हुई थी। कहाँ से? मैंने ये भी बताया था वेस्ट बंगाल में 1882 से सबसे पहले बी कीपिंग स्टार्ट हुई थी। लेकिन जो 1884 है यह बंगाल में इस सन में स्टार्ट, सॉरी, सॉरी 1884 में पंजाब से स्टार्ट हुई थी, लेकिन वेस्ट बंगाल से 1882 में, यानी सबसे पहले यहीं से स्टार्ट हुई थी वेस्ट बंगाल से। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे हमारे। Next question is smallest bee species is, and option are, options are dammer bee, rock bee, Indian bee and little bee. But the right answer will be dammer bee. कौन सा? डैमर बी, जिसको हम मेलिपोना स्पीसीज भी बोलते हैं। यह एक स्मॉलेस्ट बी स्पीसीज है। ठीक है, और ferocious and irritated in nature की होती है। ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे हमारा क्वेश्चन सेशन समाप्त होता है। I hope आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों अगर सब्सक्राइब करना है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा और हमारे Instagram page at the rate AGRIHINDUSTAN को ज़रूर फॉलो कीजिए। वहाँ पे आपको बहुत सारे नए अपडेट्स मिलते रहेंगे।